Hello friends, welcome to online study kingdom. दोस्तों, उत्तर प्रदेश राजस्व लेखपाल के लिए ग्रामीण जानकारी को कवर किया जा रहा है घटना चक्र पब्लिकेशन से। अभी तक हम लोगों ने दूसरे चैप्टर को कवर कर रहे हैं और ये दूसरे चैप्टर को कोशिश करेंगे कि ये कंप्लीट हो जाए इस पार्ट में। तो आइए देखते हैं हम लोग। तो प्रीवियस पार्ट में हम लोगों ने यहाँ तक कवर कर रखा था और आज की इस वीडियो में कोशिश करेंगे इस चैप्टर को कंप्लीट किया जाए, है ना। जिला स्तरीय राजस्व प्रशासन से स्टार्ट करना है। तो जिला स्तरीय राजस्व प्रशासन, भारत में राज्यों को जिलों में विभाजित किया गया है। जिला प्रशासन का सर्वोच्च अधिकारी जिला कलेक्ट्रेट होता है, जो या तो भारतीय प्रशासनिक सेवा का अधिकारी होता है या राज्य सिविल सेवा का पदोन्नत अधिकारी होता है। भारतीय प्रशासनिक सेवा अधिकारी यानी कि जो डायरेक्ट यूपीएससी के थ्रू आ जाते हैं कलेक्टर बन के, है ना भाई, जो आईएएस बनते हैं सेलेक्ट हो करके वो लोग आते हैं, कुछ दिन फिर अपना एसडीएम के तौर पर ट्रेनिंग के तौर पर रहते हैं ना, ट्रेनिंग ऑफिसर के तौर पर आप कह सकते हैं, जिसको आप एक प्रोबेशन कहते हो, ठीक है। उसके बाद जो कोई कोई जो पीसीएस के थ्रू एसडीएम बनता है, फिर कुछ दिनों बाद प्रमोशन होने के बाद वो डीएम भी बन जाता है। तो वही बात यहाँ पर की गई है कि जो जिला कलेक्टर होता है या तो भारतीय प्रशासनिक सेवा का अधिकारी होता है या राज्य सिविल सेवा का पदोन्नत अधिकारी होता है। जिले को पुनः उपमंडलों में विभाजित किया जाता है, जिसका प्रशासनिक प्रधान उपसंभागीय अधिकारी यानी sub divisional magistrate that is SDM होता है। यानी जिले का तो जिला अधिकारी हो जाता है, फिर आप जानते हैं वो उपमंडलों में बटे हुए होते हैं, जैसे कि आप जानते हैं तहसील, है ना, एक तहसील में एक एसडीएम होता है, तहसील के अंदर भी कई ब्लॉक होते हैं, है ना, उन ब्लॉकों में जो बैठते हैं बीडीओ होते हैं। चलिए, उपमंडल को अनेक तहसीलों या तालुकों में बांट दिया जाता है। तहसील या तालुकों का प्रशासन तहसीलदार नामक प्रशासनिक अधिकारी के अधीन होता है। तहसील तालुका का विभाजन गांव में किया जाता है। तहसीलदार तहसील स्तर पर राजस्व प्रशासनिक अधिकारी होता है। अगर पूछा जाता है कि तहसील स्तर पर राजस्व प्रशासनिक अधिकारी कौन होता है, निम्न में से बताइए, एसडीएम, राजस्व, तहसीलदार, है ना। तो आपको क्या चूज करना होगा, तहसीलदार, जो तहसील स्तर पर करों की वसूली हेतु तो उत्तरदायी होता है। तहसीलदार शब्द मुगल काल का शब्द है जो अरबी भाषा से व्युत्पन्न हुआ है। अरबी भाषा में तहसील का अर्थ राजस्व सृजन या संग्रह है और दार का अर्थ क्या होता है, तो पद का धारक, तो तहसील धारक, है ना, तहसीलदार हो गया। तो तहसील का अर्थ क्या हुआ, राजस्व सृजन या संग्रह। दोनों का संयुक्त अर्थ हो जाता है कर संग्राहक। तो आज आपको मालूम भी चल गया होगा तहसीलदार का मतलब।
अब जिला प्रशासन की संरचनाएं दी हैं, है ना, किस तरह का किसका क्या लेबल है। तो जिला स्तर पर कौन होता है मेन? तो जिला स्तर पर जिला अधिकारी होता है। उसके नीचे जो होगा वो अनुभाग या उपसंभाग होगा, जिसमें कि अनुविभागीय या उपसंभाग अधिकारी that is S D S D O या एस डी एम जो है होते हैं, ऑफिसर या मजिस्ट्रेट। फिर उसके नीचे जो होता है वो तह, तहसील या तालुका हो जाता है, जिसमें कि तहसीलदार मेन होते हैं, बैठते हैं। फिर उसके तहसीलदार के नीचे हो जाते हैं राजस्व निरीक्षक यानी कानूनगो होते हैं, है ना, जैसे कि राजस्ववृत्त बोलेंगे। फिर कानूनगो के नीचे कौन होते हैं? लेखपाल, that is पटवारी, है ना, तो पटवारी हल्का के वो मेन होते हैं। तहसीलदार भू राजस्व से संबंधित मुकदमों का निर्णय भी करता है। कौन? तहसीलदार। कानूनगो या राजस्व निरीक्षक खसरा और खतौनी का निरीक्षक भूलेख निरीक्षक होता है। कौन? कानूनगो या राजस्व निरीक्षक। यह लेखपाल या पटवारी के कार्यों का पर्यवेक्षण करता है। लेखपाल या पटवारी अपने कार्य क्षेत्र में आने वाली भूमि के खसरा या खतौनी लेख तैयार करने हेतु उत्तरदायी होता है। कौन? लेखपाल या पटवारी। राजस्व प्राधिकारी और उनके अधिकार क्षेत्र बताए गए हैं कि उत्तर प्रदेश भू राजस्व मालगुजारी प्रशासन दिन दो प्रकार प्राधिकारियों के हाथों में दिया गया है। वह होते हैं राजस्व न्यायालय, that is revenue court है, और रेवेन्यू ऑफिसर। तो याद रखना है कि भू राजस्व प्रशासन जो है वो दो प्रकार में बटा है, एक राजस्व न्यायालय है और दूसरा राजस्व अधिकारी। भू राजस्व अधिनियम की धारा चार आठ के अनुसार राजस्व न्यायालय के अंतर्गत निम्न प्राधिकारी शामिल हैं। राजस्व न्यायालय, राजस्व न्यायालय के अंतर्गत प्राधिकारी जो शामिल है राजस्व परिषद यानी रेवेन्यू बोर्ड होता है, है ना। इसके बाद कमिश्नर हैं, फिर अतिरिक्त कमिश्नर हो जाते हैं, फिर कलेक्टर हैं, फिर अतिरिक्त कलेक्टर, फिर उसके नीचे सहायक कलेक्टर, फिर उसके नीचे बंदोबस्त अधिकारी हैं, फिर सहायक बंदोबस्त अधिकारी, और उसके बाद अभिलेख अधिकारी, माफ कीजिएगा, हाँ, फिर उसके बाद सहायक लेख अभिलेख अधिकारी होंगे, फिर उसके तहसीलदार हो जाते हैं, है ना। तो याद रखना है इन सब बातों को, विशेषकर खासकर आपको याद रखना है कि भू राजस्व जो प्रशासन है विशेषकर दो में, एक राजस्व न्यायालय और दूसरा राजस्व अधिकारी। राजस्व अधिकारी का अर्थ ऐसे अधिकारी से है जो उत्तर प्रदेश भू राजस्व अधिनियम के अंतर्गत मालगुजारी कार्य के लिए या राजस्व अभिलेख तैयार करने के लिए नियुक्त किया गया हो। इसका अर्थ ये हुआ कि राजस्व परिषद और उसके सदस्यों को छोड़कर उपयुक्त जो अधिकारी हैं वह राजस्व अधिकारी होते हैं। मतलब समझे, मतलब ये जो इसमें दिया हुआ है पूरा, है ना, राजस्व प्राधिकारी, तो इसमें अगर आप राजस्व यानी जो रेवेन्यू बोर्ड है ना, इसको अगर और उनके जो मेंबर्स होते हैं इनको छोड़ दोगे, जितने भी अधिकारी, कमिश्नर, अतिरिक्त कमिश्नर है ना, ये जो दस दिन बचेंगे आपके, ये सभी के सभी जो है वो राजस्व अधिकारी में शामिल हैं, जिसके अंतर्गत वही बताया जा रहा है कि ये अधिकारी शामिल हैं। वही बात यहाँ पर कमिश्नर, अतिरिक्त कमिश्नर, कलेक्टर होते हैं। फिर कलेक्टर के नीचे अतिरिक्त कलेक्टर हो जाएंगे, सहायक कलेक्टर, बंदोबस्त अधिकारी, फिर उसकी सहायक हो जाएंगे, अभिलेख की फिर सहायक हो जाएंगे। और तहसीलदार के नीचे कौन होते हैं? तहसीलदार के नीचे यानी जो तहसील का मेन राजस्व अधिकारी है वह तहसीलदार है। इसके नीचे नायब तहसीलदार होंगे, फिर सुपरवाइजर कानूनगो होंगे, उसके बाद जब आप लोग सेलेक्ट हो जाओगे तो लेखपाल होते हैं। तेरह तरह के हो गए अधिकारी। अगला है आपका राजस्व न्यायालय। तो भू राजस्व जो प्रणाली है दो तरीके से बटी, एक राजस्व अधिकारी, एक राजस्व न्यायालय। तो राजस्व न्यायालय क्या है? प्रदेश में इस समय कुल दो हज़ार छः सौ इक्यावन राजस्व न्यायालय हैं। कितने? दो हज़ार छः सौ इक्यावन राजस्व न्यायालय हैं। इनमें नायब तहसीलदार की न्यायालय से लेकर राजस्व परिषद तक की न्यायालय सम्मिलित हैं। राजस्व न्यायालय में नायब तहसीलदार का न्यायालय सबसे निचला न्यायालय है। जो नायब तहसील का न्यायालय होता है सबसे निचला होता है, यानी तहसील लेवल का। राजस्व परिषद का न्यायालय राजस्व न्यायालय में सर्वोच्च न्यायालय है। तो राजस्व परिषद का सर्वोच्च न्यायालय कौन सा है? तो वो है राजस्व न्यायालय, है ना, माफ कीजिएगा, मतलब राजस्व परिषद। तो सबसे जो मेरे राजस्व जी न्यायालय है इसमें सबसे ऊंचला जो आपका सबसे ऊंचा है वो राजस्व परिषद, यानी सबसे जो बड़ा न्यायालय है। सबसे निचले कैटेगरी में आप देखोगे तो तहसीलदार जहाँ बैठता है यानी तहसील वाला न्यायालय हो जाएगा, है ना, दर्ज तहसीलदार का न्यायालय। अगला है आपका, वर्तमान में प्रदेश के समस्त राजस्व न्यायालयों को कंप्यूटरीकरण किया जा चुका है। राजस्व न्यायालयों की कंप्यूटरीकरण का प्रबंधन एनआईसी की उत्तर प्रदेश इकाई द्वारा की जा रही है। राजस्व न्यायालयों की अधीन मुख्य जो सब्जेक्ट हैं, विषय हैं, क्या-क्या सम्मिलित होते हैं, इनको जानना जरूरी है। एक तो नामांतरण है, दाखिल खारिज जो होता है, लोग ज़मीन में लिखवाते हैं, जब तक दाखिल खारिज ना हो जाए तब तक फाइनल मटेरियल जो है नहीं बनता है। फिर ज़मीन पर मालिकाना हक की घोषणा से संबंधित मुकदमे वगैरह है ना। इसके बाद ग्राम सभा की भूमि को सुरक्षित करने एवं अवैध कब्जेदारों की बेदखली करना, ये सब जो है राजस्व न्यायालय के अधीन आते हैं। मेड़बंदी एवं पैमाइश है, बंटवारा संबंधी कोई विवाद वाद है, भूमि की नीलामी से संबंधित मामले, ये सभी राजस्व अधीन के मुख्य विषय हैं, है ना। ये सभी चीज़ें क्या है, राजस्व न्यायालय के अंतर्गत सॉल्व होंगी। अगला है, इन मामलों से संबंधित जो अपीलें हैं, रिवीजन और रिव्यू आदि, राजस्व विभाग द्वारा संचालित दूसरी बीमा योजना है आम आदमी बीमा योजना। राजस्व विभाग द्वारा संचालित एक दूसरी बीमा कौन सी है? आम आदमी बीमा योजना। राजस्व विभाग द्वारा संचालित पहली बीमा योजना कृषक बीमा योजना है, जबकि दूसरी कौन सी है? तो आम आदमी बीमा योजना। इंपॉर्टेंट हुआ है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। इस बीमा योजना का जो कार्यदायी संस्था है वह भारतीय यानी एल आई सी है। इस योजना का लाभ ग्रामीण क्षेत्र के 18 वर्ष से लेकर के उनसठ वर्ष की आयु की भूमिहीन व्यक्तियों को प्राप्त होता है। जिनके पास भूमि नहीं है, इसका लाभ उनको दिया जाता है। कौन सा दिया? आम आदमी बीमा योजना का लाभ। कितने वर्ष से? 18 से जो यानी सीनियर सिटीजन जब तक नहीं बन जाते हैं, उनसठ वर्ष तक। इसमें प्रत्येक भूमिहीन ग्रामीण परिवार की मुखिया या धनार्जन करने वाले व्यक्ति का बीमा किया जाता है। किसमें? आम आदमी बीमा योजना में। बीमा का जो प्रीमियम होता है वह दो सौ रुपये है। कितना? दो सौ रुपये। इनमें से सौ रुपये राज्य सरकार द्वारा और सौ रुपये केंद्र सरकार द्वारा वहन किया जाता है। तो याद रखना है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से आम आदमी बीमा संबंधित तथ्यों को कि 18 से उनसठ वर्ष तक इसमें शामिल हैं और इसमें जो प्रत्येक भूमिहीन ग्रामीण परिवार के मुखिया या जो मेन उसमें धनार्जन करने वाले व्यक्ति हैं उनका बीमा कर दिया जाता है, जिसमें कि दो सौ रुपये का प्रीमियम जाता है, सौ रुपये केंद्र सरकार दे देती है और सौ रुपये राज्य सरकारें वहन करती हैं। बीमित व्यक्ति की जो मृत्यु होती है वो मृत्यु हो जाने पर उसको तीस हज़ार रुपया दिया जाता है, लेकिन दुर्घटना के कारण मृत्यु होने पर पचहत्तर हज़ार रुपये दिया जाएगा। अगर नेचुरल मृत्यु होती है तो तीस हज़ार रुपये है, दुर्घटनावश अगर मृत्यु हुई तो पचहत्तर हज़ार रुपये दिया जाता है। पूर्णतः अपंग हो गया अगर कोई व्यक्ति है, यानी कोई काम करने योग्य नहीं है, तो भी उसको पचहत्तर हज़ार रुपये ही मिलेगा। आंशिक रूप से अपंग होने पर सैंतीस हज़ार पाँच सौ रुपये, यानी आप इसका आधा कर देना, देय होता है। लाभान्वित परिवार के अधिकतम दो बच्चों जो क्रमशः नौ से बारह वर्ष तक शिक्षा प्राप्त कर रहे हों, उनको सौ रुपये प्रतिमाह की दर से छमाही अंतराल पर छात्रवृत्ति अनुमन्य है। तो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्ट रहा है आम आदमी बीमा योजना से संबंधित, वो उन्हीं योजनाओं वो उन्हीं के लिए है जिनके पास भूमि नहीं है, यानी भूमिहीन जो हैं। अगला पॉइंट है राजस्व प्रशासन एवं उसके कार्य।
उत्तर प्रदेश में कृषि विकास के निमित्त एवं कृषि संबंधी जोतों की चकबंदी के लिए उत्तर प्रदेश जोत चकबंदी अधिनियम, ये भी इम्पोर्टेंट होता है, एक्ट का ईयर वगैरह पूछ लिया जाता है अक्सर एग्जाम में, तो याद रखना है उत्तर प्रदेश जोत चकबंदी अधिनियम उन्नीस सौ तिरपन बनाया गया। चकबंदी का तात्पर्य एक कटक के जोतों की विभिन्न खातेदारों के बीच इस प्रकार पुनर्व्यवस्था करने से है जिससे कि उनके अपने अपने खाते अधिक सहंत हो जाएं, है ना। तो जो विभिन्न लोगों के बीच इधर उधर खेत पड़े रहते हैं उनको क्या है इकट्ठे कर देते हैं, उनकी मालियत के हिसाब से उनको जो है आपस में डिवाइड कर दिया जाता है। खेतों को क्या है, अब कोई एक गांव है, एक व्यक्ति का घर इधर पड़ता है, कोई व्यक्ति इधर है, इसका मान लो घर इधर है, इसका कुछ ज़मीनें इधर हैं, इसकी कुछ ज़मीनें इधर हैं, इसका कुछ ज़मीन इधर है मान लो, है ना, दूर उसको आने जाने में लग रहा है। अब क्या है, जब चकबंदी हो रही है तो लोग आपस में यार हमारा जो मालियत है, जब मालियत मतलब ज़मीन की कीमत होती है, वहाँ की वैल्यू कि उसकी पैदावार क्या है, वहाँ का क्या रेट है, इस हिसाब से मालियत। तो यहाँ पर क्या है कि जो चकबंदी जब होती है तो इनके खेत क्या है, इनकी जो यहाँ पर भाई एक व्यक्ति इधर का खेत है, कुछ इधर है, तो इनके क्या है, यहाँ से क्या है उठा के जो उसका खेत है इधर कर दिया जाता है, यानी <laughs> खेत तो लाया नहीं जाता, तो मालियत यानी चकबंदी होती है तो भूमि जो है ट्रांसफ़र कर दी जाती है एक दूसरे के नाम पर, ठीक है। तो यहाँ इनके पास है, यहाँ पड़ जाएगी तो यहाँ इकट्ठा कर देंगे। ये वाली इनकी ज़मीन जो इधर है ये इनके नाम यहाँ जो थी इनके नाम ट्रांसफ़र हो जाएगी। ये सब यहाँ पर किया जाता है चकबंदी वगैरह में। तो यहीं पर कहा जा रहा है कि इस प्रकार की पुनर्व्यवस्था जिससे उनके अपने अपने जो खाते हैं वो अधिक सहंत हो जाएं, है ना। अगला पॉइंट है दोस्तों कि चकबंदी का उद्देश्य खाता, खातेदारों के बिखरे जोतों को एक जगह इकट्ठा करना है। चक का तात्पर्य चकबंदी होने पर खातेदार को खातेदार को प्रदृष्ट भूमि के खंड से है, अर्थात चकबंदी होने के बाद खातेदार को जो भूखंड आवंटित होता है वह चक कहलाता है। चक का मतलब समझ गए ना। चलो, लोग कहते तुम्हारा चक किधर है भाई, चक थोड़ा दूर है घर से। प्रत्येक जिले का सबसे बड़ा राजस्व अधिकारी जो होता है वह कलेक्टर होता है, कई बार पढ़ चुके हो। कलेक्टर जिले के गांव को लेखपाल के हलकों में विभाजित कर सकता है। प्रत्येक जिले में कितने लेखपाल होंगे तो उनकी संख्या राज्य सरकार निर्धारित करेगी। जैसे कि आप वर्तमान में देख रहे हैं, लेखपाल की वैकेंसी अभी तक आई नहीं है। आज की जो वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ यानी दिनांक सोलह बारह दो हज़ार। इसके पीछे थोड़ा रीज़न ये है दोस्तों कि सरकार जो पहले जो पिछली गवर्नमेंटें हुई थी उसमें क्या था कि चलिए इस पर विशेष जाँच करने बात करना। उसमें क्या विशेष कर जो प्रमोशन है ना, प्रमोशन का सिस्टम क्या है कि इन्होंने हंड्रेड परसेंट कर दिया है, समझ रहे हैं। तो जो सीटें होती हैं, जो लेखपाल हैं, वो आगे जाके बढ़ जाते हैं। अब क्या है कि बड़ी दिक्कतें हैं थोड़ा, चलिए इसका डिटेल में कभी बताया जाएगा। तो वैकेंसियाँ क्या है, इसीलिए थोड़ा धीमे चल रही। चलिए आगे देखते हैं। बड़ा सिस्टम बेरोजगारी का आलम है। उत्तर प्रदेश भू राजस्व अधिनियम 1901 की धारा 23 लेखपाल के संबंध में है। तो जो लेखपाल तैयारी कर रहे हैं, जरिए अपना अपना जो धारा है उसको धारा याद रखिएगा, है ना, कि लेखपाल का जो संबंध है वो उत्तर प्रदेश भू राजस्व अधिनियम 1901 की धारा 23 में लेखपाल के संबंध में है। इसके अनुसार जो है राज्य सरकार इस अधिनियम द्वारा निर्धारित या इसके अंतर्गत अभिलेखों को तैयार करने के लिए जो विहित की जाए, प्रत्येक हलके में एक लेखपाल की नियुक्ति करेगी। किंतु राज्य सरकार ने अपने इस कर्तव्य को परगना अधिकारी सहायक कलेक्टर को दे दिया है, यानी जो परगना अधिकारी होते हैं, है ना, उनको दे दिया गया है। अब राज्य सरकार अब अधिकारी लोग अपना इधर उधर लेखपालों को क्या है व्यवस्थित करते हैं कि कौन लेखपाल कहाँ नियुक्ति रहेगा। यतयो परगना अधिकारी सहायक कलेक्टर को यह अधिकार है कि वह लेखपाल को एक हलके से दूसरे हलके में अपने तहसील क्षेत्र में हस्तानांतरण स्थानांतरण जो है वो कर दे। चकबंदी संचालक, चकबंदी संचालक का तात्पर्य ऐसे व्यक्ति से है जिसे राज्य सरकार इस अधिनियम की अथवा तदंतर्गत बने नियमों के अधीन चकबंदी संचालक के अधिकारों का प्रयोग तथा कर्तव्यों का पालन करने के लिए इस स्थिति में नियुक्त करे और वह अतिरिक्त चकबंदी संचालक तथा संयुक्त चकबंदी संचालक भी इसके अंतर्गत हैं। जबकि उप संचालक चकबंदी का तात्पर्य ऐसे व्यक्ति से है जिसे राज्य सरकार चकबंदी संचालक के ऐसे अधिकारों का प्रयोग तथा कर्तव्यों का पालन करने के लिए इस स्थिति में नियुक्त करे, उसे राज्य सरकार द्वारा सौंपे जाए तथा जिला उप संचालक चकबंदी सहायक चकबंदी अधिकारी भी इसके अंतर्गत <coughs> आएंगे। <coughs> माफ कीजिएगा। जोत क्या है भाई? जोत का तात्पर्य क्या है? तो जोत का तात्पर्य भूमि के ऐसे भाग अथवा भागों से है जो किसी खातेदार द्वारा अकेले अथवा अन्य खातेदारों के साथ संयुक्त रूप से खाते के अधीन अधिकृत हो। अगला है समकोण निर्माण। तो समकोण निर्माण का तात्पर्य चकबंदी के समय चकों के प्रदर्शकों को विनियमित करने के उद्देश्य से कटक के क्षेत्र को सुविधाजनक आकार की समकोण चतुर्भुज तथा ऐसे चतुर्भुज के भागों में विभाजित करने की प्रक्रिया से है समकोण निर्माण। खातेदार का मतलब क्या है, ये सब समझ रहे हैं आप लोग, ठीक है। खातेदार का तात्पर्य है कि अंतरणीय अधिकार वाले भूमि अथवा भूमिधर अथवा अनुंतरणीय अधिकार वाले भूमिधर से है और उसके अंतर्गत आसामी है ना और सरकारी पट्टेदार या सरकारी अनुदान गृहीता या सहकारी कृषि समिति जो ऐसी शर्तों को पूरा करती हो जो नियत की जाए भी, तो ये क्या है, सब खातेदार कहलाएंगे, जिनके नाम पट्टा हो गया, ये सारी चीज़ें हैं। सिंपल से समझिए, बस ये बड़ी टेक्निकल में लिख दिया है, बस आप लोग समझिए जिसके नाम है ना खातेदार हो जाएंगे। अगला पॉइंट है भाई कि नक्शों और अभिलेखों का पुनरीक्षण और संशोधन कैसे होगा, ये सारी चीज़ें बताई गई। तो चकबंदी के संबंध में प्रख्यापन तथा अधिसूचना, यदि राज्य सरकार की यह राय हो कि कोई जिला या उसका भाग चकबंदी क्रियाओं की अधीन लाया जाए तो वह गजट में इस आशय का प्रख्यापन कर सकती है। गजट मतलब अपना वो नोटिफिकेशन ऑफिशियल गजट जारी करेंगे। उसके बाद क्या होगा कि किसी अधिकारी या प्राधिकारी के लिए जो जिला उपसंचालक चकबंदी द्वारा तदर्थ अधिकृत किए जाए, विधि संगत क्या है वो जो है अपना जिस क्षेत्र का होगा चकबंदी संचालक उस क्षेत्र की किसी भूमि में समकोण निर्माण के संबंध में अन्यथा प्रवेश करे तथा उसका सर्वेक्षण करे और उस स्तर को मालूम करे, समकोण निर्माण के संबंध में खंभे लगाए और चकबंदी क्रियाओं के लिए क्षेत्र की उपयुक्तता का निश्चय करने के लिए सभी आवश्यक कार्यवाही करे। कौन? चकबंदी संचालक के नीचे जो है उप संचालक चकबंदी अधिकारी। चलिए आगे बढ़ते हैं। जिला उप संचालक चकबंदी खंड का के अधीन जारी किए गए प्रख्यापन की सार्वजनिक सूचना उक्त जिले या उसके भाग में सुविधापूर्ण स्थानों पर दिलवाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों। इसका जो PDF है ना वो Telegram पर डाल दिया गया है पहले चैप्टर का। आप दूसरा चैप्टर जैसे कंप्लीट हो जाएगा इसका PDF आपको मिल जाएगा। चैनल का जो नाम है दोस्तों वो क्या नाम है, at the rate UP Lekhpal Telegram, ठीक है, यूपी लेखपाल। जो लोग नहीं जुड़े हैं UP Lekhpal by online study kingdom type करना सर्च बॉक्स में Telegram के जा करके वहाँ मिल जाएगा। अगला पॉइंट है आपका उत्तर प्रदेश राजस्व संहिता 2006। तो ईयर जरूर याद रख लेना, पूछा जाता है एग्जाम में। उत्तर प्रदेश राजस्व संहिता 2006 यथा संशोधित 2016 में संशोधन हेतु अध्यादेश दो हज़ार नौ में उन्नीस में जो संबंध में, यानी अभी हाल में क्या है, उत्तर प्रदेश राजस्व संहिता 2006 में क्या है, संशोधन किया गया है। संशोधन क्या है ये देखते हैं। तो उत्तर प्रदेश राजस्व संहिता 2006 की धारा 77 में संशोधन से पूर्वांचल एक्सप्रेसवे परियोजना, जो कि आप जानते हैं ये इसका जो है वो उद्घाटन हो चुका है। डेडिकेट फ्रंट कॉरिडोर परियोजना, ईस्टर्न फेरीवेल पर एक्सप्रेसवे परियोजना जैसी सरकार की महत्वाकांक्षी जो परियोजनाएं हैं, इसके लिए आरक्षित श्रेणी की भूमियों के पुनर्ग्रहण या विनिमय में सहाय सहजता आ सकेगी, है ना। तो भाई जो भूमि अधिग्रहण करती है गवर्नमेंट, इसमें क्या है, संशोधन किया गया है कि इस तरह जो पूर्वांचल एक्सप्रेस वे वगैरह निकलेंगे तो इसके लिए क्या है, थोड़ा भूमियों के अधिग्रहण में क्या है, थोड़ा सहजता आएगी पुनर्ग्रहण विनिमय में। क्या होंगी आगे डिटेल में देखते चलिए। धारा 80 में संशोधन किया गया है। धारा 80 में संशोधन से कृषि की औद्योगिक, वाणिज्यिक एवं आवासीय परियोजनाओं हेतु भूमि उपयोग परिवर्तन की प्रक्रिया सुगम हो सकेगी। अब यहाँ पर आप ज़्यादा डिटेलिंग तो नहीं करना, बस देखते चलो। बस आपसे एग्जाम में पूछ ला जानने वाला प्रश्न ऐसे बन जाएंगे कि उत्तर प्रदेश राजस्व संहिता 2006, उत्तर प्रदेश राजस्व संहिता अभी हाल ही में संशोधन किया गया, किस वर्ष का रहा है, 2006। ऐसे पूछ लिए जाते सिंपल क्वेश्चन है ना, बहुत ज़्यादा डिटेलिंग वो आप एलएलबी थोड़ी कर रहे हो, पूछेंगे कौन सी धारा में कौन क्या है। अगला पॉइंट है कि धारा 89 में संशोधन से विहित सीमा से अधिक भूमि के संक्रमण हेतु तो अनुमति की प्रक्रिया सहज हो सकेगी, जिससे औद्योगिकीकरण तथा प्रदेश की विकास की गति में क्या है, तेजी हो सकेगी। धारा चौरानबे और पंचानबे में संशोधन से कृषि योग्य भूमियों के पट्टे पर दिए जाने से कृषि को बढ़ावा मिल सकेगा तथा सौर ऊर्जा परियोजनाओं हेतु भूमि पट्टे पर उपलब्ध हो सकेगी, जिससे प्रदेश में विद्युत उत्पादन में वृद्धि भी संभव हो सकेगी। धारा 108 और 10 में भी संशोधन किया गया। इससे क्या है कि पैतृक भूमि में मृतक पुत्र से अविवाहित पुत्रियों के अधिकार मिल सकेगा। अब ये पॉइंट आपके एग्जाम के लिए अच्छा है कि धारा 108 व 110 में संशोधन किया गया है कि जो पैतृक भूमि है ना, उसमें जो है मृतक पुत्र के मृतक पुत्र के अविवाहित पुत्रियों को अधिकार मिल सकेगा। मतलब जैसे कि अब राम है, राम के लड़के क्या हैं, राम है, राम के लड़के श्याम हैं, श्याम की दो पुत्रियां हैं, एक है राधा और दूसरी है रानी, और इन दोनों की शादी नहीं हुई है और बाई चांस की दुर्घटना बस या किसी बस कारण बस जो है इनकी मृत्यु हो जाती है श्याम जी की, तो ये जो राम की प्रॉपर्टी है अपने इनके जो बाबा हैं राम, उसमें क्या है, इनकी प्रॉपर्टी इनका हिस्सा बनेगा, ये अविवाहित अगर यदि है तो ठीक है। लेखपाल के कार्य, लेखपाल के कार्य जैसे कि लैंड रिकॉर्ड्स मैनुअल में वर्णित निम्नलिखित हैं। लेखपाल की क्या क्या कार्य हैं, तो जो लेखपाल बनने वाले हैं जरा अपने कामों को देख ले। तहसील द्वारा निर्धारित की गई तिथि पर प्रत्येक महीने में लेखपाल तहसील में उपस्थित होंगे। तहसील में उपस्थित के अवसर पर लेखपाल संक्राम्य अधिकार वाले भूधर भूमिधर द्वारा अंतरिम किए गए सभी अविवादित मामलों और समर्पण मामलों की रिपोर्ट क्या है, रजिस्ट्रार कानून को देंगे। किसको? रजिस्ट्रार कानून को।
तीसरा काम क्या है कि किसी आपदा जैसे कि बाढ़ आया, सूखा है, ओला पाला, फसल रोग, है ना, मनुष्यों या पशुओं से भयंकर संक्रामक रोग, घर या फसल में भयंकर आग लगने के कारण लगने के बाद लेखपाल रजिस्ट्रार कानूनगो को रिपोर्ट दे देंगे कि गांव में जो जिस भाई जिस रीजन में जिस क्षेत्र में होंगे लेखपाल वहाँ की रिपोर्ट लगाएंगे। अच्छा गाँव वहाँ सूखा रहा है ना, इस एरिया में बाढ़ आई है, ये सब सारी रिपोर्टें जो है वो बताएंगे अपनी किसको, रजिस्ट्रार कानूनगो को। यदि सुपरवाइजर कानूनगो पड़ोस में है तो उन्हें सूचित कर देंगे, ना कि फिर रजिस्ट्रार कानूनगो को। इसके बाद चौथा काम क्या है कि पशुओं के संक्रामक रोग के फैलने पर वह ऐसी रिपोर्ट पशु चिकित्सा विभाग को भी देंगे। जब कभी सुपरवाइजर कानूनगो लेखपाल के हलके में जाएं तो लेखपाल उन्हें रिपोर्ट करेंगे। प्रत्येक लेखपाल अपने हलके की समस्त भूमि प्रबंधक समिति का पदेन मंत्री भी होता है। समझ रहे हो? तो जो ये भूमि प्रबंधक समिति है ना, उसके मंत्री भी बन जाओगे तुम। लेखपाल अगर सेलेक्ट हो गए राजस्व लेखपाल में तो मंत्री का भी दर्जा मिल जाएगा। कौन से मंत्री का? भूमि प्रबंधक समिति का, है ना, पदेन मंत्री भी होता है। अतः लेखपाल को भूमि प्रबंधक समिति के निर्देश में समिति संबंधी कार्य भी करने होते हैं। तो लैंड मैनेजमेंट कमेटी की क्या है, मेंबर भी, यानी उसकी क्या है, मंत्री भी बन जाओगे लेखपाल बनने के बाद। तो एक मंत्री पद का दर्जा मिल जाएगा आप लोगों को। चलो, लेखपाल ग्राम पंचायत की भूमि पर अतिक्रमण के सभी मामले और ग्राम पंचायत की समिति की क्षति के सभी मामलों की रिपोर्ट किसको देगा? कलेक्टर को देता है, है ना। संपत्ति क्षति रिपोर्ट किसको देगा? कलेक्टर को। लेखपाल को लैंड रिकॉर्ड्स मैनुअल के पैरा 25 में वर्णित नक्शा, खसरा, खतौनी, दिनचर्या, बही सीमा द्योतक चिन्हों की सूची तथा अन्य कागजातों को तैयार करना पड़ता है तथा उन्हें रखना पड़ता है। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों। उत्तर प्रदेश लेखपाल सेवा नियमावली 2015। यह जो नियमावली है कौन सी? उत्तर प्रदेश लेखपाल सेवा नियमावली 2015। यह नियमावली उत्तर प्रदेश लेखपाल सेवा नियमावली 2015 कही जाएगी। उत्तर प्रदेश लेखपाल सेवा एक अधीनस्थ सेवा है जिसमें समूह ग के पद समाविष्ट हैं, इसीलिए इंटरव्यू हट गया। अब अगला पॉइंट है कि सेवा नियमावली में परिषद का तात्पर्य राजस्व परिषद उत्तर प्रदेश से है। लेखपालों का संवर्ग मंडलवार होगा और मंडलवार सदस्य संख्या का आवंटन राज्य सरकार द्वारा किया जाएगा। कितने मंडल में कितने लेखपालों की संख्या होगी तो ये सभी की सभी जो हो राज्य सरकार डिसाइड करेगी। परंतु ये है कि एक नियुक्ति प्राधिकारी किसी रिक्त पद को बिना भरे हुए छोड़ सकता है या राज्यपाल उसे अधि स्थगित रख सकते हैं, जिससे कोई व्यक्ति प्रतिकर का हकदार न होगा।
अगला पॉइंट है कि आयु दस सेवा में सीधी भर्ती के लिए आवश्यक है कि अभ्यर्थी ने उस कैलेंडर वर्ष की जिसमें सीधी भर्ती के लिए रिक्तियां विज्ञापित की जाएं, पहली जुलाई को अट्ठारह वर्ष की आयु प्राप्त कर ली हो। अट्ठारह, ये सभी चीज़ें बताई गई हैं, है ना। जब रिक्तियां आ जाती हैं तो वहाँ वही बताया जाता है कि पहली जुलाई की आपकी आयु इतनी है और मैक्सिमम चालीस वर्ष हो तो आप फॉर्म भर सकते हैं। इसी के हिसाब से ये नियमावली निकाल दिया जाता है नोटिफिकेशन में। परंतु यह है कि अनुसूचित जातियों, ये जो आरक्षण की बात की जाती है ना, उनके लिए क्या है कि वो अपना जितना आरक्षण की बात होती है उस हिसाब से अपना उच्चतर आयु सीमा उतने वर्ष अधिक हो सकती है, है ना। अब जैसे चालीस वर्ष दे दिया, ओबीसी की देख लो अगर, तो पाँच वर्ष छूट मिल जाती है तो ये पैंतालीस वर्ष तक अगर आए हो तो भर सकते हैं। बहुत सिंपल चीज़ है, क्या है सब दे रखे इन्होंने। एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से जो पूछा जाने वाला होगा उसको ज़रूर मेंशन कर लिया जाएगा। परिवीक्षा उन्नीस एक सेवा में किसी पद पर मौलिक रूप से नियुक्त किए जाने पर प्रत्येक व्यक्ति को उत्तर प्रदेश सरकारी सेवक परिवीक्षा नियमावली 2013 के अनुसार परिवीक्षा पर रखा जाएगा। यदि परिवीक्षा अवधि या, या बढ़ाई गई परिवीक्षा अवधि के दौरान किसी भी समय उसके अंत में नियुक्त प्राधिकारी को यह प्रतीत होता है कि परिवीक्षाधीन व्यक्ति के व्यक्ति ने अपने अवसरों का पर्याप्त उपयोग नहीं किया है तो उसकी सेवाएं भी क्या है, समाप्त कर दी जाएंगी। ऐसा परिवीक्षाधीन व्यक्ति जिसकी उपनियम दो के अधीन सेवाएं समाप्त कर दी जाएं, किसी प्रतिकर का हकदार नहीं होगा। वो एक बार हट गए तो हट गए। ज्येष्ठता इक्कीस में लिखा गया है कि सेवा में किसी पर मौलिक रूप से नियुक्त व्यक्तियों की ज्येष्ठता समय समय पर यथा संशोधित उत्तर प्रदेश सरकारी सेवक ज्येष्ठता नियमावली उन्नीस सौ इक्यानबे के अनुसार अवधारित की जाएगी। संबंधित मंडलायुक्त संवर्ग की ज्येष्ठता अवधारित करने के लिए सक्षम प्राधिकारी होगा। कौन सीनियर है कौन जूनियर है। तो आप समझ लिए, ज्वाइन कर लिए लेखपाली की नौकरी, उसके बाद पता चला कि अपना संशोधन होता है कुछ, कौन सीनियर होगा उसमें, किस तरह की तुम जॉब कर रहे हो, कितनी छुट्टियां ले रहे हो, ये सब संशोधित नियमावली के हिसाब से अपना सीनियर जीनियर जो है, सीनियर जूनियर जो है अपना कैटेगराइज हो जाता है, है ना। आप ले मान लो ज्वाइनिंग कर लिया, छुट्टियाँ ले लिया तुम, उसके बाद ना लीव विदाउट पे पे हो, चले रहे हो चले रहे हो, है ना। तो क्या है, अब जो नौकरी लगातार कर रहा है उसकी नौकरी क्या, वो आपसे क्या सीनियर हो जाएगा, आप जूनियर ही बने रह जाओगे। ये सारी चीज़ें समय समय पर जो है वो नियमावली में चेंज किए जाते रहते हैं, आगे बढ़ते हैं। अगला पॉइंट है नियमावली में ट्रांसफ़र की बात की जा रही है। तो समय समय पर जारी सरकारी आदेश या स्थानांतरण नीति के अनुसार मंडलायुक्त तो अपने विवेक से किसी लेखपाल का ट्रांसफ़र मंडल के भीतर और जिले का कलेक्टर जिले के भीतर कर सकेगा।
अगर मंडल ट्रांसफर, मंडल से ट्रांसफ़र हो रहा है, एक दूसरे मंडल से दूसरे मंडल में फेंक दिया जाओगे, ट्रांसफ़र हो जाएगा। उसके बाद अगर कलेक्टर कर रहे हैं तो वो भाई उनका कलेक्टर ज़िले के अंदर पावर है तो ज़िले के अंदर भी ट्रांसफ़र कर देंगे। किसी सब डिवीज़न यानी कि आप आ, का प्रभारी असिस्टेंट कलेक्टर यानी जो एसडीएम होंगे वो किसी लेखपाल का हस्तांतरण कर रहे हैं तो अपने तहसील के अंदर कहीं भी कर देंगे, है ना। तो उनका राइट अपने अपने अंडर में रहेगा। आप ज़िले में है तो ज़िले वाले कलेक्टर साहब कहीं भी कर देंगे। सब डिवीज़न के एक लेखपाल सर्किल से दूसरे सर्किल में कर सकेगा। आगे बढ़ते हैं। परंतु यह है कि लेखपालों को अंतर्जनपदीय स्थानांतरण करने से पहले मंडलायुक्त यह सुनिश्चित करेंगे कि लेखपालों की उनकी तैनाती के जिले से ऐसे स्थानांतरण के फलस्वरूप किसी जिले में रिक्तियां स्वीकृत पदों की संख्या को 20% से अधिक नहीं होगा। यानी जब मंडलायुक्त अपना ट्रांसफ़र कर रहे हैं तो उनको ये निश्चित करना होगा ज़िले में जो रिक्तियां हैं, इन लेखपालों की जो वहाँ संख्या है वो कहीं 20% से क्या है ज़्यादा तो नहीं है, है ना। इस बात पर ध्यान देना है उनको। तो अगर उस ज़िले में जो रिक्तियां हैं अगर 20% अधिक नहीं होंगी तब क्या है वो ट्रांसफ़र नहीं करेंगे। परंतु ये, माफ़ कीजिएगा, हाँ, परंतु यह और कि समस्त भरे हुए पदों की संख्या 80% सीमा से कम है तो ऐसी स्थिति में रिक्तियां जिले के आर पार आनुपातिक आधार पर बांट दी जाएंगी। ये सारी चीज़ें आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पोर्टेंट नहीं है, बस आप लेखपाल नियुक्त हो जाएंगे, आप समझ लीजिए क्या क्या है नियमावली में। जब कोई भूभाग सर्वेक्षण अभिलेख या बंदोबस्त क्रिया के अधीन हो या धृति के संबंधी चकबंदी की क्रिया के अधीन हो तो उपयुक्त क्रियाओं के अधीन क्षेत्र के बाहर किसी लेखपाल का ट्रांसफर नियुक्ति प्राधिकारी या असिस्टेंट कलेक्टर द्वारा यथास्थिति चकबंदी की अभिलेख अधिकारी या बंदोबस्त अधिकारी के परामर्श के बिना नहीं किया जाएगा। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। अगला पॉइंट है आप नक्शा, मैप, है ना। तो प्रत्येक गांव का एक नक्शा होता है और इस नक्शे पर गांव की चौहद्दी दर्ज रहती है, है ना। कोई गांव है तो गांव की चौहद्दी यानी कि इस रीजन में यहाँ तक है, इस तरह इधर है, इधर तक इधर गांव का क्षेत्र इधर इधर तक है, ये सारी चीज़ चौहद्दी दर्ज रहती है। इससे गांव की चौहद्दी के साथ साथ प्रत्येक खेत की चौहद्दी का भी क्या है पता चलता है। नक्शे का अनुरक्षण करने के लिए लेखपाल अपने हलके के प्रत्येक गांव का हर वर्ष प्रत्येक खेत में जाकर तीन बार निरीक्षण करेगा। कितनी बार निरीक्षण करोगे वो तो बनने के बाद पता चलेगा। अगला है लेखपाल की इस दौरे को राजस्व की भाषा में पड़ताल कहते हैं। क्या कहोगे? लेखपाल की पड़ताल हो रही है, राजस्व की भाषा में पड़ताल।
प्रथम पड़ताल को खरीफ पड़ताल कहते हैं, यानी तीन बार आपको जाना है। पहली बार जाओगे तो खरीफ पड़ताल कहेंगे, जो 10 अगस्त से प्रारंभ की जाती है। तो लेखपाल का पहला जो पड़ताल होगा, दौड़ा होगा, वह 10 अगस्त से प्रारंभ करो। दूसरे पड़ताल को रबी पड़ताल, यानी रबी मौसम में जाओगे, रबी फसल वाले में एक जनवरी से लेकर प्रारंभ होती है। तीसरी जो पड़ताल है, आपको जाना है वहाँ पर लेखपाल बनने के बाद, वहाँ एक मई से लेकर के प्रारंभ होगी, यानी एक मई को आपको वहाँ बाद जाकर आप पड़ताल कर लीजिए क्या हाल चाल है फसलों का, रिपोर्ट वगैरह अपना दे दीजिए। अब बात आती है खसरा, खसरा खतौनी, ठीक है। खसरा क्या है? तो खसरा स्वयं अधिकार अभिलेख यानी रिकॉर्ड्स ऑफ राइट नहीं है, किंतु अधिकार अभिलेख की आधारशिला है। वर्ष 2021 में खसरा की आरसी प्रपत्र चार को संशोधित कर दिया गया और उसका कंप्यूटरीकरण किए जाने की प्रक्रिया निर्धारित की गई है। फसली वर्ष 1428 अर्थात पहली जुलाई 2020 से पहले के वर्षों के खसरों का रखरखाव आरसी प्रपत्र चार में ही किया जाएगा। वहीं इस तारीख के बाद के खसरों का रखरखाव निर्धारित प्रारूप आरसी प्रपत्र चार का में कंप्यूटरीकरण स्वरूप में किया जाएगा। कंप्यूटरीकृत खसरे में 21 की बजाय छियालीस कॉलम होंगे। तो थोड़ा कॉलम वालम देख लीजिएगा। कृषि आंकड़े और खतौनी के लिए जिन तथ्यों की आवश्यकता होती है वह सब लेखपाल द्वारा खसरे में लिखे जाते हैं। इंपॉर्टेंट पॉइंट है। किसके द्वारा? लेखपाल के द्वारा। कृषि आंकड़े और खतौनी के लिए जिन तथ्यों की आवश्यकता होती है वे सभी के सभी जो है लेखपाल द्वारा खसरे में लिखे जाते हैं। लैंड रिकॉर्ड्स मैनुअल का पैरा इतने में लिखा है कि वर्णन करता है कि खसरा और चित्र को अनुरक्षित करने के लिए लेखपाल अपने हलके के प्रत्येक गांव का साल में तीन बार खेत खेत का जो है वो दौरा करेंगे। देख लिया आपने रबी, जायद और खरीफ वाला टाइम पीरियड जरूर देख लेना, साथ ही कब कब कितने दौड़े होंगे पूछा जा सकता है पेपर में। खसरा एक कृषि संबंधी कानून दस्तावेज है। इसमें किसी गांव की ज़मीन के टुकड़े और उस पर उगाई जा रही फसलों का ब्यौरा लिखा होता है। मोस्ट इम्पॉर्टेंट फैक्ट, खसरा क्या है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पॉर्टेंट तथ्य है। खसरा क्या है? एक कानूनी दस्तावेज है जिससे कि गांव की ज़मीन पर जो टुकड़े हैं, ज़मीन जिनके खेत हैं, उन पर जो फसल उगाई जा रही उनका ब्यौरा लिखा होता है। दैट इज कॉल्ड खसरा। सिंपल में समझो आप, ठीक है। यही सब आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से सही है। इसका प्रयोग एक सजरा नामक दस्तावेज के साथ किया जाता है जिसमें पूरे गांव का नक्शा होता है जो उस गांव की सभी भूमि पट्टियों की परिभाषा देता है। और इन सभी पट्टियों का ब्यौरा कहाँ होता है? खसरों में।
पारंपरिक रूप से खसरों में हर खेत और उसके क्षेत्रफल, उसके मालिक का और उस पर काम करने वाले कृषकों, उस पर उगने वाली फसलों का, उसकी मिट्टी के प्रकार एवं उस पर वृक्षों का विवरण होता है। तो ये सभी पॉइंट जो हैं इंपॉर्टेंट हैं एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। साथ ही साथ ये हर साल नवीनीकृत यानी इसका जो है रिन्यूअल होता है। सजरा को गांव का नक्शा भी कहा जाता है। निम्नलिखित में से सजरा को क्या कहा जाता है? तो ऑप्शन मिलेगा आपको गांव का नक्शा भी। भारत में सजरा किसी गांव के ऐसे नक्शे को कहते हैं जिसका प्रयोग उस गांव के खेतों यानी जमीन की पट्टियों का कानूनी तौर पर स्वामित्व बताने हेतु प्रशासनिक कार्यों के लिए होता है। गांव का सजरा पूरे गांव को जमीन की पट्टियों में बांटता है और हर पट्टी को अपना अपना जो है वो अलग नंबर देता है। पटवारी पटवारी प्रणाली का प्रारंभ सर्वप्रथम शेरशाह सूरी के शासनकाल में हुआ था। एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से मोस्ट इम्पॉर्टेंट फैक्ट है कि पटवारी जो प्रणाली है किसके कार्यकाल की है, तो शेरशाह सूरी। मुगल सम्राट अकबर ने इसे बढ़ावा दिया तथा ब्रिटिश काल में इसे मामूली परिवर्तन हुए, किंतु प्रणाली जो है वो जारी रही। भारत सरकार ने वर्ष 2005 में पटवारी इंफॉर्मेशन सिस्टम नामक सॉफ्टवेयर विकसित किया ताकि जमीन का कंप्यूटरीकरण डाटा रखा जा सके। पटवारी को पटेल, कारनाम अधिकारी, शानबोगरू आदि भी कहा जाता है। ये सभी के सभी पॉइंट इंपॉर्टेंट है, ध्यान देने हैं। वर्ष 1918 ईस्वी में सभी गांवों में सरकार के प्रतिनिधि के रूप में लेखपाल नियुक्त किए गए। कब? 1918 में। अगला पॉइंट है कि उत्तर प्रदेश में पटवारी के पद को चौधरी चरण सिंह के ज़माने में ही समाप्त कर दिया गया था, लेकिन अब उन्हें लेखपाल कहा जाता है, है ना। तो पटवारी समझ लो, पहले लेखपाल को क्या कहा जाता था? पटवारी ही कहा जाता था। लेकिन जब चौधरी चरण सिंह के ज़माने में समाप्त कर दिया गया पटवारी, पटवारी शब्द तो क्या है, समाप्त कर दिया, पटवारी जगह लेखपाल हो गए, है ना। पद वही है, काम वही सब है, लेकिन वही पटवारी जगह क्या हो गया, लेखपाल शब्द हो गया। किसके ज़माने में? चौधरी चरण सिंह। चलिए अगला पॉइंट है आपका खतौनी। क्या है? खतौनी। तो खतौनी शब्द उत्तर प्रदेश भू राजस्व अधिनियम में वर्णित नहीं है, किंतु अधिनियम में वार्षिक रजिस्टर क्या है, वार्षिक रजिस्टर नामक जो कागजात धारा तैंतीस में वर्णित है वही खतौनी के नाम से जाना जाता है। पूछ लिया जाता है, जैसे कि आपसे पॉलिटी जब पढ़ते हैं तो पॉलिटी में पूछ लिया जाता है कि बजट शब्द क्या मेंशन है संविधान में, तो बजट नहीं है, लेकिन आर्टिकल नंबर 112 में आप देखते हैं कि लिखा होता है एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट यानी वार्षिक वित्तीय विवरण, उसी को क्या कहा जाता है? बजट कहा जाता है। उसी तरह यहाँ पर क्या है, खतौनी जो है मेंशन नहीं है भू राजस्व अधिनियम में, लेकिन एनुअल रजिस्टर मेंशन है, उसी को आप क्या कहोगे? खतौनी कहा जाता है। अगर गांव के खसरों को प्रयोग करके किसी एक व्यक्ति या परिवार के ज़मीनों की सूची बनाई जाए तो उसे खतौनी कहते हैं। इसे हर छः साल पर नवीनीकृत किया जाता है। तो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट तथ्य है कि खतौनी को कितने साल पर नवीकरण किया जाता है? छः साल पर। यानी किसी व्यक्ति या परिवार की सभी खसरों की सूची उस व्यक्ति परिवार की खतौनी में होती है। इसमें कितने खाने होते हैं? चौदह खाने होते हैं। इसमें एक जोतदार का वर्णन होता है कि वे किस हैसियत से भूमि धारण कर रहे होते हैं। अगला पॉइंट है सीमा द्योतक चिन्हों की सूची, that is list of boundary and survey marks. इस अभिलेख में सीमा और बंदोबस्त चिन्हों का वर्णन होता है। यह कागजात किसी विवादग्रस्त भूमि, किसी विवादग्रस्त भूमि या सीमा विवाद को निपटाने में पर्याप्त मदद करता है। कौन? List of boundary and survey marks. यह कागजात खसरा में ही नत्थी रहता है, है ना। जो खसरा होता है उसी के साथ क्या है, नत्थी रहता है, यानी पंच किया रहता है उसी के साथ स्टेपलर लगा के नत्थी। अगला पॉइंट है दिनचर्या बही, that is diary. तो लैंड रिकॉर्ड्स मैनुअल पैरा 47 में लेखपाल अपने हल्के हल्का भर के लिए एक डायरी रखेगा, है ना। लेखपाल बन जाओगे तो एक डायरी रख लेना, कहाँ क्या कौन क्या बोल रहा है, क्या किस परेशानी है, कैसी क्या है, दैट इज डायरी रख लेना अपना एक। डायरी एक ऐसा रजिस्टर है जिसमें लेखपाल के कर्तव्यों से संबंधित दिन प्रतिदिन के कार्यों का वर्णन लिखा जाता है। अब वो तो लेखपाल जानते होंगे जो बनने के बाद डायरी वगैरह रखते हैं या नहीं। इस डायरी में एक अगस्त से इकतीस जुलाई तक की अवधि में हुए कार्यों का ब्यौरा होता है। टाइम पीरियड देख लो, एक अगस्त से इकतीस जुलाई तक, एक महीने दो महीने की बात नहीं की जा रही है, समझ लो। यहाँ पर एक अगस्त से शुरू होता है आपका, है ना, पड़ताल वाला जो तीन बार जाते हो, एक अगस्त तक शुरू होता है, तो डायरी रख लेना होता है। एक अगस्त से लेकर के थर्टी फर्स्ट जुलाई, दैट इज एक साल हो गया। अगला तथ्य है आपका खेवट। क्या है? खेवट। यह जमींदारी का एक रजिस्टर होता है। उत्तर प्रदेश जमींदारी उन्मूलन एवं भूमि सुधार अधिनियम 1950 के लागू होने के पूर्व प्रत्येक गांव के लिए दो अधिकार अभिलेख रिकॉर्ड्स ऑफ राइट होते हैं। क्या? एक तो खेवट और दूसरा खतौनी। दोनों खासे हैं, खासे खेवट और खासे खतौनी। खतौनी अब भी रखी जाती है क्योंकि यह एक ऐसा रजिस्टर होता है जिसमें यह वर्णन होता है कि कौन जोतदार किस हैसियत से भूमि को धारण कर रहा है। क्योंकि खेवट जमींदार और जमींदारी से संबंधित रजिस्टर था, इसलिए अब जमींदारी उन्मूलन के बाद क्या है, इसे बंद कर दिया गया है।
अगला है म्यूटेशन, दाखिल खारिज। तो दाखिल खारिज का अर्थ होता है कि वार्षिक रजिस्टर अर्थात खतौनी में जोतदार के नाम का परिवर्तन होता है, है ना। जब किसान एक दूसरे क्या है, मान लो ट्रांसफ़र कर रहे हैं, बेच कर बेच देते हैं खेतवा, तो खेत जब बेच देते हैं तो क्या है, लास्ट में खारिज दाखिल होती है। खारिज दाखिल जब तक नहीं हो जाती, लोग कहते हैं कोई विवाद न कर दे कहीं, मान लो कुछ डिस्प्यूट वगैरह है, है ना, तो उसमें फिर आ, केस वगैरह हो जाते हैं। तो ध्यान देना होता है कि जब तक दाखिल खारिज ना हो, म्यूटेशन ना हो जाए, तब तक दिक्कत रहती है। मतलब जिसके नाम क्या है, नाम जब तक परिवर्तन ना हो जाए विशेषकर, है ना, दाखिल खारिज वही है भाई, दूसरे के नाम जब तक ट्रांसफ़र ना हो जाए अच्छी से, that is दाखिल खारिज। जब कभी भूमि के कब्जे में परिवर्तन होता है तो दाखिल खारिज की प्रक्रिया की जाती है। समझ रहे हैं आप। दूसरा कोई किसान है, एक दूसरे किसान को क्या ट्रांसफ़र कर दे रहा है, that is दाखिल खारिज। तो वही जो बताया जा रहा है कि परिवर्तन अगर हो रहा है तो क्या है, दाखिल खारिज होता है। अगला है दोस्तों कृषि वर्ष, that is agriculture year. तो कृषि वर्ष से अभिप्राय उस वर्ष से है जो एक जुलाई से प्रारंभ होता है और तीस जून तक समाप्त होता है। तो याद रखना है, एग्जाम में अगर पूछा जाता है ग्रामीण परिवेश पेपर में पच्चीस प्रश्न में एक प्रश्न आ गया कि कृषि वर्ष का टाइम पीरियड निम्नलिखित में से क्या है, एक जुलाई से थर्टी फर्स्ट अगस्त, एक जुलाई से तीस जून। तो आपका सवाल सही जवाब क्या होगा, एक जुलाई से तीन जून, तीस जून तक, ठीक है, याद रखना, एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट फाइट है। कृषि वर्ष को फसली वर्ष भी कहते हैं। अमीन नामक कर्मचारी का मुख्य कार्य भू राजस्व की वसूली होता है। खसरा एवं खतौनी को सम्मिलित रूप से अधिकार अभिलेख कहते हैं। खेती जमीन के मुख्य दस्तावेज हैं जो लेखपाल द्वारा क्या है तैयार किए जाते हैं, जैसे नक्शा हो गया, खसरा, सीमा दो तक चिन्हों की सूची, है ना, वही बाउंड्री जो गांव की खेतनी खतौनी चौहद्दी वगैरह। खतौनी है, दिनचर्या बही है, आज्ञा पुस्तक है, खेवट है, खेवट जो कि अब जानते हो चल नहीं रहा है ना, जमींदारी प्रथा उन्मूलन के बाद। उसके बाद किसान बही है। अब बात आती किसान बही क्या है, तो किसान बही पटवारी अथवा लेखपाल द्वारा तैयार की गई वह दस्तावेजी पुस्तक है किसान बही, जो कि किसान के पास रहती है और वह तैयारकर्ताओं द्वारा किसान को उपलब्ध की जाती है। किसान बही पर किसान की खेती, उसका प्रकार, मात्रा व हक संबंधी विवरण होता है, जिससे कि किसान अपनी भूमि की जानकारी रखता है। That is called किसान बही। अगला है खेती जमीन पर लगान अदायगी। तो भू राजस्व का निर्धारण एवं वसूली उत्तर प्रदेश जमींदारी उन्मूलन एवं भूमि सुधार अधिनियम 1950 की धारा 241 से दो सौ चौरानवे के अनुसार प्रकाशित होती है। मालगुजारी एक ऐसा टैक्स है जो भूमि पर उसकी उपज पर लगाया जाता है और यह कर सरकार को इसलिए देय है कि वह सब भूमि का अधिपति है और उपज के बदले यह मालगुजारी नकदी में निर्धारित की गई है। यह मालगुजारी लगभग दो शताब्दियों तक अपरिवर्तित रही है। जमींदार जो भूमि कर जोतदारों से वसूल करते हैं उसको लगान और जो सरकार को देय था वह मालगुजारी होती है। इस तरह देकर दो भागों में बांटा गया है, दैट इज़ लगान और मालगुजारी। समझे? मतलब ये है कि भाई जो मालगुजारी है क्या कि जो ज़मीन उपज है, किसान जो उपज कर रहे हैं उस पर जो है वो आ, टैक्स जो है वसूलती है। अब यहाँ पर आप देख रहे हैं भूमि का अधिपति कौन है? सरकार होती है भूमि का अधिपति, ठीक है। इसलिए आप देखते हैं जहाँ मर्जी वहाँ सरकार जो है अपना आ, रोड वगैरह बनवा रही तो क्या है, भूमि का अधिग्रहण कर लेती है, फिर किसानों को पैसा पेमेंट कर देती है। ज़मीन जो है अल्टीमेट देखोगे तो सरकार का ही होता है, अधिकार जो है ज़मीनों पर सरकार का ही है, है ना। बस वो है कि जो जिनके पास ज़मीन है कब्जा किए रहते हैं तो उनका जो है उस हिसाब से राइट रहता है। बाकी सरकार अगर जो ज़मीन की अगर बात की जाएगी तो स्टेट की ही होती है, है ना, सेंटर की। इसके साथ और भी आप करते हो transfer of property act in eighteen one होता है, जिसमें कि आप जानते हो कि बारह साल से ज़्यादा अगर किसी ज़मीन पर कब्जा कर लिया आपने, अगर दावा कर दिया कि लगातार मैंने बारह साल इस ज़मीन पर कब्जा किया है, तो ज़मीन तुम्हारी हो जाती है, है ना। इस हिसाब से हैं केस बनते हैं। साथ ही साथ आप जानते हो जो लोग रेंट पे रहते हैं वो हर ग्यारह महीने पर क्या है रिन्यूअल करवाते हैं, क्योंकि लगातार बारह अगर साल हो गया तो कब्जा ज़मीन पर हो जाता है, मालिकाना हक। ये सारी चीज़ ट्रांसफ़र ऑफ प्रॉपर्टी एक्ट में होता है। चलिए बस यहाँ पर आप अपने काम की चीज़ें देखो, आगे बढ़ते हैं। जो सिंपल से समझा आपने कि जमींदार जो, माफ़ कीजिए, तो जमींदार जो भूमि कर जोतदारों से वसूल करते हैं उसको आप लगान कहोगे, जो सरकार को देय होता है उसको मालगुजारी होती है। चलिए अगला पॉइंट है आपका लगान और भूराजस्व। तो लगान तथा भूराजस्व सिद्धांत एक ही है, क्योंकि दोनों ही कब्जे के कारण देय होती हैं, किंतु व्यवहार में दोनों में निम्न अंतर है। भूराजस्व सरकार द्वारा लगाया गया कर है जो कि अधिनियम में बनाए गए नियमानुसार लगाया जाता है, जबकि जो लगान होता है वो संविदा अनुसार लगाया जाता है। भूमिधर सरकार को भूराजस्व देते हैं, जबकि आसामी अपने असल काश्तकार को या गांव सभा को लगान देता है। लगान संविदा की वस्तु है जो पक्षकारों के करार से परिवर्तित की जा सकती है, जबकि भू राजस्व सरकार जो है सरकार द्वारा है। अगला पॉइंट है खेती जमीन के लिए कर्ज कैसे प्राप्त होता है।
तो एक है बैंक द्वारा। भूमिधर को सर्वप्रथम ऋण लेने के लिए सरकार की व्यवस्था बैंक द्वारा की गई है। भूमिधर बैंक से सीधा कर्ज प्राप्त कर सकता है। इसके लिए भूमिधर को बैंक में आवेदन करना पड़ता है, जिसके लिए भूमिधर को अपने भूस्वामित्व का प्रमाण पत्र प्रस्तुत करना होगा और यह पटवारी द्वारा दिया जाता है, पटवारी द्वारा, लेखपाल द्वारा। अन्य रूप में आज की भूमि बंधक रहकर किराए पर देकर ऋण प्राप्त किया जाता है। किसी भूमि को निश्चित समय के लिए बंधक रखा जा सकता है, जिस पर बंधक कर्ता ऋण प्राप्त करता है। अगला पॉइंट है तहसील दिवस। तो तहसील दिवस को जनसामान्य सरकार से संबंधित अपनी समस्याओं को लेकर समा, समस्त तहसील स्तरीय अधिकारियों से मिल सकते हैं। प्रत्येक आवेदनकर्ता को उसके आवेदन की एक रसीद दी जाती है, जिससे, जिसमें कि दस अंकों का क्रमांक अंकित रहता है। तहसील दिवस पर जिले के सभी बड़े अधिकारी जैसे कि जिला अधिकारी हो गए, एसडीएम हो गए, तहसीलदार हो गए, नायब तहसीलदार, कानून को लेखपाल आदि जो है उस दिन जरूर तहसील पर स्तर पर ज़रूर जो है आपको मिलते हैं तहसील दिवस के दिन। और जो तहसील दिवस है इसका आयोजन महीने के प्रथम और तीसरे मंगलवार को जिले की हर तहसील में प्रातः दस बजे किया जाता है। तो तहसील दिवस कब होता है? मंगलवार को, महीने के पहले और आखिरी यानी तीसरे, माफ़ कीजिएगा, पहले और तीसरे मंगलवार की, ठीक है। थाना दिवस पर पुलिस विभाग के सभी बड़े अधिकारी जैसे कि पुलिस अधीक्षक, उपाधीक्षक, दरोगा, यदि राजस्व आदि के मामले हों तो उप संभागीय अधिकारी एवं तहसीलदार भी थाने में उपस्थित रहते हैं तहसील दिवस के दिन और थाना दिवस के दिन। तो दोस्तों आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ इसे निकल रहा है क्या कि तहसील दिवस कब होता है? तो हर महीने के मंगल और तीसरे मंगल को। खेती जमीन का मालिकाना हक कैसे मिलता है? तो धारा एक सौ इकहत्तर और पचहत्तर से लेकर बताया गया है उत्तराधिकार से। पहला क्या है पॉइंट? उत्तराधिकार से मालिकाना हक। तो विधानमंडल ने उत्तर प्रदेश जमींदारी विनाश एवं भूमि व्यवस्था अधिनियम द्वारा भूमि विधि के क्षेत्र से धर्म को हटाकर बहुत प्रशंसनीय कार्य किया है। जोतदार की मृत्यु पर उसकी भौमिक संपदा धारा एक सौ इकहत्तर से पचहत्तर में वर्णित उत्तराधिकारियों को दी जाती है, न कि उसकी वैयक्तिक विधि के उत्तराधिकारियों को। तो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट तथ्य याद रखना है आपको। भूस्वामी की मृत्यु होने पर, है ना, पहला आपने देखा भाई उत्तराधिकार से मिल जाता है। दूसरा है भूम भूस्वामी की मृत्यु होने पर उत्तराधिकार का नाम अगर दाखिल करने की प्रक्रिया क्या है, तो विवादित रहने की दशा में क्या होता है कि जब किसी भूमि स्वामी की मृत्यु हो जाती है तो उसका वारिस उसकी मृत्यु की सूचना संबंधित जो क्षेत्र के लेखपाल पटवारी होंगे उनको देगा और पटवारी उस तथ्य की तथ्यता की संक्षिप्त संक्षिप्त जांच के बाद अपने विभागीय प्रपत्र भरकर विवाद रहित होने की दशा में सुपरवाइजर कानून को देगा। उसके आदेश आदेश पर मृत्यु मृतक की जो संपत्ति है उससे मृतक का जो है नाम काट कर उसके वारिस का नाम दर्ज कर देगा।
ठीक है, तो ये विवाद रहित दशा हो गई। अगर कोई ज़मीन क्या है, विवादित है, है ना, उस पर डिस्प्यूट कुछ है, तो यह बताया जा रहा है कि यदि पटवारी अथवा लेखपाल या सुपरवाइजर कानूनगो को इस बात की जानकारी होती है कि उस मामला क्या है, विवादग्रस्त है, तो उस मामले को तहसीलदार को भेज देगा और तहसीलदार मामले से संबंधित उभय पक्षों को सुनने के बाद, यानी दोनों पक्षों को बुलाएगा, जो डिस्प्यूट रहेगा, है ना, जो दावा ठोकेंगे इस पर प्रॉपर्टी हिस्सा मेरा होगा, ये सब चीज़ें हैं, तो दोनों पक्षों का बुलाएगा, फिर सुनेगा, उसके बाद निर्णय देगा। और यदि कोई पक्ष तहसीलदार के निर्णय के संतुष्ट नहीं है तो क्या है, वो ऊपर जाएगा, तो वह उसकी अपील सहायक कलेक्टर के न्यायालय में तथा इसके विरुद्ध सहायक कलेक्टर भी अगर वहाँ भी नहीं राजी होते तो उसके विरुद्ध अपना कमिश्नर न्यायालय में कर सकेगा। खेती की ज़मीन के क्रय पर, खेती की ज़मीन अगर खरीद रहे हो तो उसके खरीदने पर क्या है, मालिकाना, है ना, तो इससे भी क्या है, आपका मालिकाना हक मिल जाता है। एक तो आपने देखा उत्तराधिकार, दूसरा देखा विवाद नहीं है, विवाद रहित है, तीसरा आपने देखा विवाद से ग्रसित है, उस मामले में क्या होता है कि जो भी दावा ठोकेंगे इस प्रॉपर्टी पर अपना दोनों जाएंगे तहसीलदार न्यायालय, वहाँ पर निर्णय अपना देगा, वहाँ से असंतुष्ट हुए तो वहाँ पर जिला में चले जाएंगे, जिला में भी अब चले गए वहाँ भी असंतुष्ट हुए तो दोनों पक्ष में कोई असंतुष्ट हुआ तो आपका कमिश्नर न्यायालय चला जाएगा। इसके बाद खेत तुम खरीद लो, उस पर आपका मालिकाना हक हो जाएगा, है ना। धारा आठ चौवन, खेती जमीन को संक्राय अधिकार वाली भूमिधर अधिनियम में बनाए गए नियमों के अनुसार अन्य को संपत्ति अंतरण अधिनियम की धारा चौवन के अनुसार विक्रय कर सकता है। तो ज़मीन अगर बेची भाई, जो खरीद रहा है तो खरीद वाले मालिकाना हक मिल जाएगा, ज़मीन बेची जा रही जिसको बेची जाएगी उसको मालिकाना हक मिलेगा। खेती ज़मीन को पट्टे पर प्राप्त करना, है ना, जो कभी कभी क्या है पट, कुछ पट्टा मिल जाता है तो उसका भी क्या है, जिसके नाम पट्टा होता है उसको मालिकाना हक मिल जाता है ज़मीन का। सरकार किसी भी व्यक्ति को भूमि किसी भी प्रयोजन हेतु या कृषि प्रयोजन हेतु पट्टे पर दे सकती है, किंतु इस पर प्रतिबंध यह है कि उस व्यक्ति के पास कुल भूमि जो पट्टे पर दी जाती दी जा रही है उसको जोड़कर बारह एकड़ से अधिक नहीं होनी चाहिए। मान लीजिए अगर किसी के पास बारह एकड़ ऑलरेडी ज़मीन ही है, उसको एक एकड़ पट्टा किया जा रहा है तो ऑलरेडी उसके पास तेरह हो जाएगा। तो जिसके पास दस एकड़ है, एक एकड़ और दे दो पट्टा लीज पर, तो क्या है उसके पास ग्यारह है, तो कुल मिला के उसको बारह एकड़ से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए अगर जिसको भी जिस व्यक्ति को क्या है पट्टा दिया जा रहा है। तो इंपॉर्टेंट तथ्य है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। अगला पॉइंट है कि खेती ज़मीन की मालिकाना वसीयत द्वारा भी क्या है प्राप्त हो जाती है। धारा एक सौ उनहत्तर कुछ और भी नियम बताए गए हैं एक्ट में, ठीक है, तो वसीयत द्वारा है, वसीयत उत्तराधिकार द्वारा, ये सारी चीज़ें हैं। दान द्वारा खेती ज़मीन का मालिकाना भी है, कोई ना कोई दान में दे देता है तो भी उस पर भी क्या है अधिकार है, दान द्वारा खेती ज़मीन का मालिकाना हक। दान के विषय में संपत्ति अंतरण अधिनियम की धारा 122 के अंतर्गत बात की गई है। इसके अनुसार खेती ज़मीन का दान द्वारा भी मालिकाना हक प्राप्त किया जाता है।
भूमि आवंटन द्वारा प्राप्त करना है तो उस पर भी मालिकाना हक होगा। भूमि प्रबंधन समिति परगना अधिकारी सहायक कलेक्टर की पूर्व स्वीकृति लेकर किसी भूमि में जो धारा एक सौ बत्तीस में वर्णित भूमि के अलावा हो किसी व्यक्ति का दाखिला असंक्राम्य अधिकारी वाली भूमिधर के रूप में कर सकती है। यदि ऐसी भूमि एक सौ बत्तीस में वर्णित है तो किसी से कर सकती है, किंतु यह अधिनियम द्वारा विनियमित होगी। किसी अनुसूचित जनजाति की खेतीहर मजदूर को यह भूमि प्रदान की जाती है, परंतु तीन एकड़ से अधिक भूमि आवंटित नहीं की जा सकेगी। कितने? तीन एकड़ से अधिक नहीं। खेतीहर जो ज़मीन है उनके मुख्य दस्तावेज क्या होते हैं? तो ये ज़मीन, खेती ज़मीन के मुख्य दस्तावेजों का विवरण आप देख सकते हैं। अधिकार अभिलेख, तो प्रत्येक गांव के लिए एक अधिकार, यह एक अधिकारों का अभिलेख होता है और यह तीन सौ चौंतीस, हाँ, दो सौ चौंतीस के अंतर्गत निर्मित नियमों द्वारा निर्धारित अपवादों के अधीन होता है। अधिकार अभिलेख एक ऐसा रजिस्टर होता है जो धारा बत्तीस में वर्णित है। भू राजस्व अधिनियम की धारा तिरपन के अंतर्गत अभिलेख अधिकारी द्वारा तैयार किया जाता है। उपयुक्त का संशोधन बंदोबस्त अवधि के समय लेखपाल द्वारा तैयार किया जाता है और धारा तैंतीस के अंतर्गत वार्षिक रजिस्टर होता है। धारा एक सौ चौहत्तर के अनुसार उत्तराधिकार का क्रम बताया गया है। तो पुत्र, फिर पति, पुत्री, नवासार पुत्री का पुत्र, पिता, माता, भाई, भतीजा, है ना, भतीजा क्या होगा? बहन का पुत्र, तो उसके बाद बहन, बहन का पुत्र। तो इन क्रम को याद रख लेना है, ये उत्तराधिकार के क्रम है। तो इसी के साथ हमारा जो दूसरा चैप्टर रहा दोस्तों कंप्लीट हो जाता है और इसकी PDF जो है आपको Telegram पर मिल जाएगी। दूसरे चैप्टर पूरा कंप्लीट, ठीक है, तो आप वहाँ से रिवाइज भी कर सकेंगे। बाकी आप वीडियो को देखते रहिएगा और शेयर भी करते रहिएगा अपने दोस्तों के साथ, ठीक है। तो इम्पॉर्टेंट तथ्य रहे जिसमें आप अपने पॉइंट ऑफ व्यू से आप नोट बनाते चलिएगा एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, है ना। सारी थ्योरी को आप जो, जो बताया जाता है बीच बीच में उसको आप नोट कर दिएगा, क्योंकि वही आपके काम की चीज़ें हैं एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। बाकी प्रैक्टिस सेट आएगा उसको तो करवाया ही जाएगा, है ना। तो दोस्तों वीडियो अगर अच्छी लगी है तो लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि आपकी सब्सक्रिप्शन ही हमारी ताकत है। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Thanks For Watching.